नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने 140वां R D thirty three fighter jet engine बना लिया है और ये सीरीज थ्री का इंजन था जो MiG-29 के लिए बनाया गया था और ये Indian Airforce को दे दिया गया है। आज इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की कोरापुट डिवीजन ने एक बड़ा माइलस्टोन छुआ है। उसने 140वां R D thirty three series three engine बनाया है Indian Airforce के लिए। और इस मौके पर एमजे विनोद कुमार, जो कि दोस्तों एडीजी हैं कोरापुट के अंदर, उन्होंने आशुतोष मलिक, जो कि इंजन डिवीजन के जीएम हैं, उन्हें एक कंप्लीशन ऑफ सर्टिफिकेट भी दिया इस माइलस्टोन को छूने के लिए। और दोस्तों आपको बता दें, ये रशियन इंजन है और इसे HAL भी बनाती है और ये R D thirty three M K version है और इसके अंदर हायर थ्रस्ट है इसके बेसिक मॉडल की तुलना में। और सबसे बड़ा एडवांटेज इसके साथ ये है कि इसकी जो फ्लाइट कंट्रोल रहती है वो अनरेस्ट्रिक्टेड रहती है और साथ ही किसी भी एम्बिएंट डिस्टर्बेंस के अगेंस्ट ये पूरी तरह से स्टेबिलिटी देता है। चूंकि दोस्तों ये MiG-29 के लिए बनाया जा रहा है जो एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर से उड़ान भरता है, ऐसे में दोस्तों उसे बहुत थोड़ा रास्ता मिलता है या कहें कि डेक का जो स्पेस होता है वो कम होता है, इसीलिए उसे कम स्पेस के अंदर ही टेक ऑफ और लैंड करना पड़ता है। ऐसे में इंजन पूरी तरह से पावरफुल होना चाहिए और इस इंजन से लैस कोई भी fighter aircraft easily aircraft carrier के ऊपर लैंड कर सकता है, टेक ऑफ कर सकता है और साथ ही हॉट क्लाइमेट के अंदर भी कॉम्बैट टास्क दे सकता है। और इस इंजन के अंदर ऐसा सिस्टम लगा हुआ है जिससे दोस्तों इसका इंफ्रारेड और ऑप्टिकल विजिबिलिटी कम हो जाती है, यानी कि एक तरह से कह सकते हैं कि स्टेल्थ फीचर ज्यादा आ जाता है। और दोस्तों आपको बता दें 2006 के अंदर HAL ने एक डील की थी रशिया के साथ में 275 मिलियन डॉलर के अंदर, जिसके तहत वह लाइसेंस प्रोड्यूस कर सकता है इन Klimov R D thirty three turbofan engine को। और ये दोस्तों उसका एक रिफर्बिशमेंट प्रोग्राम था जिसके तहत उसे एयरफोर्स की MiG-29 Fighter Jet की फ्लीट को मदद देनी थी। और दोस्तों आपको बता दें कि इसी इंजन का एक Version RD-93 के नाम से भी जाना जाता है, जो पाकिस्तान के जे एफ सेवनटीन को पावर देने का काम करता है। उसके अंदर हालांकि दोस्तों थ्रस्ट थोड़ा ज़्यादा है, लेकिन उसकी सर्विस लाइफ जो है वो 2200 घंटे की है, जबकि इसकी सर्विस लाइफ 4000 घंटों की है। तो ऐसे में दोस्तों ये पावरफुल इंजन न केवल इंडिया के पास है, बल्कि इंडिया इसकी मैन्युफैक्चरिंग भी करता है, जबकि पाकिस्तान और चाइना इसी इंजन का एक दूसरा Version रशिया से खरीदते हैं। तो ऐसे में दोस्तों हमारी कैपेबिलिटी ज़्यादा है और हम उनसे पहले इंजन डेवलप कर लेंगे। धन्यवाद, जय हिंद।